Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। संजय जी अर्जुन जी के शोक में डूब जाने का सारा वृतांत धृतराष्ट्र जी को सुना रहे हैं। वे उन्हें बता रहे हैं कि अर्जुन जी हृदय की दुर्बलता में फंस चुके हैं, जिसके कारण धृतराष्ट्र बहुत खुश हैं। वे ये सोच रहे हैं कि अब कौरवों की जीत निश्चित है, लेकिन उनको ये नहीं पता कि अर्जुन जी ने माखन नहीं बल्कि माखन चोर को चुना है, जो सारी सृष्टि के पालनहार हैं। आज हम नौवां श्लोका करेंगे। नौवां श्लोका, संजय उवाच एवमुक्त्वा ऋषिकेशं गुडाकेशः परन्तपः नायोत्स्य इति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीं बभूवः। अर्थात संजय ने कहा, इस प्रकार कहने के बाद शत्रुओं का दमन करने वाला अर्जुन कृष्ण से बोला, हे गोविंद, मैं युद्ध नहीं करूंगा, और चुप हो गया। अब अनुवाद के अनुसार धृतराष्ट्र जी को परम प्रसन्नता हुई होगी कि अर्जुन जी युद्ध ना करके युद्ध भूमि छोड़कर भिक्षाटन करने जा रहे हैं, परंतु संजय जी ने यह कहकर उनकी खुशी पर पानी फेर दिया कि यद्यपि अर्जुन जी अपने शत्रुओं को मारने में सक्षम हैं, परंतु मिथ्या शोक और परिवार के प्रति स्नेह के कारण वे ऐसा करने की सोच रहे हैं। किंतु उन्होंने शिष्य रूप में अपने गुरु भगवान श्री कृष्ण की शरण ग्रहण कर ली, जिससे सूचित होता है कि वे जल्द ही अपने इस मिथ्या शोक से बाहर आ जाएंगे और कृष्ण भावनामृत के पूर्ण ज्ञान से प्रकाशित होकर फिर युद्ध करेंगे। इस तरह धृतराष्ट्र का हर्ष भंग हो गया। आज का सुविचार, कृष्ण भक्ति द्वारा भाग्य बदला जा सकता है। श्री कृष्ण कहते हैं, मैं तुम्हारे पापमय जीवन के फलों से तुम्हारी रक्षा करूंगा। इसका अर्थ भाग्य बदलना हुआ। जब आप भगवान श्री कृष्ण की शरण लेते हैं तो वे आपके समस्त पाप कार्यों और उनके फलों को नष्ट करने का जिम्मा भी ले लेते हैं। श्री कृष्ण की शरण लो और तुम्हारा भाग्य बदल जाएगा। और जपते रहो, Hare krishna Hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, और हमेशा की तरह खुश रहिए। इसी के साथ भगवद गीता यथारूप का नौवां श्लोक पूरा हुआ। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और खुश रहिए। हरे कृष्णा, जय श्रील प्रभुपाद।